फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो, दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि किस तरीके से मैं गर्मी हो या सर्दी या किसी भी मौसम में अपनी Skin को हाइड्रेट रखती हूँ और अपनी त्वचा को रिंकल फ्री और एंटी एजिंग फ्री रखती हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
इस क्रीम को बनाने के लिए आपको लेना है एक पैन, इसमें ऐड करना है एक गिलास पानी। सबसे पहले आपको इसमें ऐड करना है ओट्स दो चम्मच एंड इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है दो चम्मच फ्लैक्स सीड्स यानी कि अलसी। गैस के फ्लेम को ऑन करना है और लगातार इसे चलाते रहना है जब तक कि इसमें जेल कंसिस्टेंसी ना बनने लगे। ओट्स में ऐसे तत्व होते हैं जो हमारे pimples, irritation, eczema, dry skin जैसी Skin प्रॉब्लम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। ओट्स में होता है एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ जो Skin की सूजन और जलन को कम करते हैं। साथ ही इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट केमिकल Skin को हेल्दी रखने में मदद करते हैं। फ्लैक्स सीड्स में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं जो कि आपकी Skin को रिंकल फ्री करते हैं और Skin को हेल्दी बनाते हैं। सो, आप कंटिन्यूस इसको ऐसे चलाते रहेंगे और आप देख सकते हैं ये जेल कंसिस्टेंसी में आने लगा है। तो गैस के फ्लेम को आपको यहाँ पे कर देना है बंद और इसे ठंडा करके छान लेना है। सो, मैंने यहाँ पे इसे स्ट्रेन कर लिया है। अब आपको इसमें ऐड करना है थर्ड ऑप्शन। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप इसे यूज़ नहीं करना चाहते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपकी Skin और ज़्यादा यूथफुल बनेगी और Skin में अगर Dark spots या ब्लेमिशेस की समस्या है वो भी नहीं रहेगी। आपको यहाँ पे ऐड करना है वन स्पून के करीब आलमंड ऑयल या फिर आप यहाँ पे विटामिन ई की कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं। विटामिन ई की कैप्सूल आपको यहाँ पे थ्री यूज़ करनी है अगर आप आलमंड ऑयल नहीं यूज़ कर रहे। सो मैंने यहाँ पे लिया है स्वीट आलमंड ऑयल जो कि हमारी Skin के लिए, त्वचा के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। सो एक चम्मच आपको लेना है और इस क्रीम में ऐड कर देना है एंड इसे अच्छे से आपको मिक्स करना है। ये जो क्रीम है आप इसे वन वीक तक रेफ्रिजरेटर यानी कि फ्रिज में रख सकते हैं। गर्मियाँ आ गई हैं इसलिए आप इसे फ्रिज में ही रखिए। ये आपकी Skin में बहुत ही कमाल का रिजल्ट देगी। आप इसे डेली अपने Skin में लगा सकते हैं और आप चाहें तो इसे दो टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह मॉर्निंग में शावर लेने के बाद एंड रात में सोने के पहले, यानी कि सोने जाने के पहले। अब आपको इसे निकाल देना है किसी अनदर कंटेनर में। कोई भी खाली बॉक्स हो या फिर कोई क्रीम का हो, आप उसमें इसे निकाल दीजिए। इस तरीके से इसे भर करके फ्रिज में स्टोर कीजिए। अब चलिए देखते हैं इसे कैसे अप्लाई करना है।
गाइस, ये क्रीम अप्लाई करने से पहले अपने Face को अच्छे से क्लींस कर लेना है। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है रूप मंत्रा का रोज सैफ्रॉन मिस्ट स्प्रे और इसे कॉटन में अच्छे से हम अप्लाई करेंगे और अपने पूरे Face को यहाँ पे क्लींस कर लेंगे। सो गाइस, पूरे Face को अच्छे से क्लींस करने के बाद आपको इस क्रीम को अपने पूरे Face में, आपको अपने अंडर आईज में भी इसे अप्लाई करके रखना है। सो, अब आपको इसे कम से कम 40 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। 40 मिनट तक इसे छोड़ने के बाद आपको सबसे पहले इसे वार्म वाटर से वॉश करना है, देन आपको कोल्ड वाटर से वॉश कर लेना है। सो, चलिए मैं यहाँ पे डायरेक्ट मिलती हूँ आपसे वॉश करने के बाद। चेहरे को अच्छे से वॉश करने के बाद यहाँ पे इसे हम ड्राई कर लेंगे। सो, दोस्तों, अब मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि Skin में कितना ज़्यादा ग्लो हो गया है और कितनी ज़्यादा शाइन आ गई है Skin में। ये क्रीम जो है वो आपकी एंटी एजिंग की समस्या, wrinkles की समस्या या फिर चेहरे पे बिल्कुल भी कसावट नहीं है, चेहरा बहुत ज़्यादा लूज लगता है, Skin बहुत ज़्यादा लटक गई है, उसको दूर कर देगा।
आपको इस क्रीम को डेली अपने Face पे अप्लाई करना है। जिस तरीके से बताया गया है सेम उसी तरीके से आपको सारा प्रोसेस करना है। आप हफ़्ते के एंड तक खुद ही अपनी Skin को, अपनी त्वचा को देख करके चौंक जाएगी, क्योंकि आपकी Skin बहुत ज़्यादा टाइट होने वाली है और आपकी Skin बहुत ज़्यादा ग्लोइंग एंड यूथफुल होने वाली है इस क्रीम को यूज़ करने के बाद। वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, घर में बनाइए डीआईवाई क्रीम अपने एजिंग साइंस को छुपाने के लिए, अपने wrinkles को कम करने के लिए। सो चलिए फिर से मिलते हैं एक और न्यू हेल्दी ब्यूटी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, have a good day, bye bye.